हाय एवरीवन, आज बनाते हैं खस्ता करारा मैदे का बिस्किट। आप इस बिस्किट को स्टोर करके भी रख सकते हैं। यदि आपके बच्चे बाहर पढ़ते हैं तो आप आसानी से बना के दे सकते हैं। ये दो से तीन महीना तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो फिर देर किस बात की, चलते हैं बनाते हैं। ये बिस्किट बनाने के लिए लेना है एक कप चीनी। आप पिसा हुआ चीनी भी ले सकते हैं या फिर इसी तरह से। अब साथ में ही डाल देंगे आधा कप दूध। अब चीनी में अच्छी तरह से दूध को मिक्स करेंगे, तब तक मिक्स करेंगे जब तक चीनी पूरा घुल नहीं जाए दूध में। फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखना है कि इसमें जब दूध आप डालें तो नॉर्मल लेना है, ना बहुत ज़्यादा ठंडा ना बहुत ज़्यादा गर्म। जैसे दूध उबाल के ठंडा कर देते हैं, बाहर रखे रहते हैं ना, वही दूध लेना है। अब अच्छी तरह से चीनी इसमें घुल गया है दूध में। अब इसे साइड रख देते हैं। अब दूसरी तरफ हमें लेना है फ्रेंड्स एक बर्तन में दो कप मैदा। मैदा की जगह आप आटा भी ले सकते हैं। अब इस मैदे में डाल देंगे आधा कप घी। आप इसमें घी का ही इस्तेमाल करें क्योंकि घी डालने से इसमें फ्लेवर, खुशबू भी आता है और साथ में बहुत ही अच्छा बनता है। जब भी आप कोई मीठा बना रहे हैं तो मोयन में घी का ही यूज़ करें। अब इस तरह से घी को हमें मैदा के साथ मसल मसल के मिक्स करना है। अब मैदा में घी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। मिक्स होने के बाद आप जैसे ही मुट्ठी बांधेंगे मैदा का, ऐसे एकदम मुट्ठी बंध जाएगा, तो समझिएगा मोयन अच्छे से है। अब इसे ज़्यादा मोयन नहीं डालना है। अब इस मैदा को सानना है। जो दूध और चीनी मिक्स करके हमने रखा था उसे डालेंगे। एक बार में पूरा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें। थोड़ा-थोड़ा करके दूध इसलिए डालें कि ज़रूरत पड़ेगा तब फिर थोड़ा सा डालें और सख्त डो लगाएंगे। अभी देखिए थोड़ा सा ड्राई लग रहा है, थोड़ा सा दूध इसमें और डालेंगे और इस तरह से फिर मसल मसल के अच्छे से डो लगा लेंगे। अब मैदे को हाथ से दो मिनट के लिए और इस तरह से मसलेंगे। मसलने से जो क्रैक आता है वो क्रैक नहीं आएगा, एकदम अच्छी तरह से सॉफ्ट बन के रेडी होगा। एकदम सॉफ्ट डो लग के रेडी हो गया। अब इसे दस मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देते हैं। अब इस डो से हमें छोटे-छोटे साइज़ की लोई बनानी है। अब देखिए इतने बड़े-बड़े साइज़ की लोई बनाएंगे और उसको हाथ से फिर मसलेंगे और चिकना करेंगे इस तरह से। अब इसी तरह ढेर सारा लोई बना के रख लेंगे एक बार में। एक बार में कम से कम दस लोई बना के रख लेंगे तो दस लोई बनने के कारण आप जब फ्राई करेंगे तो एक साथ पूरा अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा। अब आप चाहें तो इसी तरह से फ्राई कर सकते हैं या फिर हल्का हाथ से प्रेस कर दें और प्रेस करने के बाद कुकीज़ कटर लें और कुकीज़ कटर से इस तरह से कट कर दें। आप चाहें तो छोटी कटोरी से भी कट कर सकते हैं या कोई ढक्कन से भी कर सकते हैं। तो इसलिए मैं इस तरह से कट कर रही हूँ कि एक साइज़ का बनेगा तो देखने में ज़्यादा सुंदर दिखता है। दूसरा भी सेम प्रोसेस है, इस तरह से हाथ से प्रेस करेंगे और कुकी कटर से कट कर लेंगे इस तरह से।
बाकी का भी हम सेम प्रोसेस से इसी तरह से कट कर लेंगे। अब इतना सारा एक बार में बन चुका है, अब इसे हम फ्राई करेंगे। अब इस बिस्किट को हम आज घी में तलेंगे, आप चाहें तो तेल में भी तल सकते हैं। उसके लिए घी को मीडियम फ्लेम में गरम करेंगे और मीडियम फ्लेम में गरम करके गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो करने के बाद सारे को इस तरह से डाल देना है और डाल के गैस का फ्लेम मीडियम कर देना है और मीडियम फ्लेम में ही इसे तलना है। अब सारे को इस तरह से पलटना है। धीरे धीरे एक एक करके सभी को पलटते जाएंगे और इसे फ्राई करेंगे। बिल्कुल भी छोड़े ना, मीडियम फ्लेम में ही तलना है तो बस इस तरह से पलटते ही रहना है, तो एक जैसा कलर आएगा इवन पूरा। हाई फ्लेम में बिल्कुल भी नहीं तलें। यदि हाई फ्लेम में तलेंगे तो ऊपर का लेयर ब्राउन हो जाएगा और अंदर कच्चा रह जाएगा। और आप यदि लो फ्लेम और मीडियम फ्लेम में तलेंगे तो पूरा अंदर तक एकदम क्रिस्पी बिस्किट की तरह हो जाएगा। अब धीरे धीरे कलर चेंज हो रहा है। दो मिनट के लिए और हम इसे फ्राई करेंगे। दो मिनट हो गया है, कलर पूरी अच्छी तरह से एकदम ब्राउन कलर का हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। सावधानी से बस एक एक पीस करके इस तरह से निकाल लें और बाकी का भी हम सेम प्रोसेस से तल लेंगे। आप इस मैदे के बिस्किट को स्टोर करके काफ़ी दिनों तक रख सकते हैं और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। जब भी कभी भूख लगे तो एक पीस खा के आप पानी पी सकते हैं और साथ में आप अपने बच्चे को भी दे सकते हैं। अब मैं आपको एक पीस बिस्किट तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है। अब जैसे ही तोड़ेंगे ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट, आप देख सकते हैं पूरा बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बना है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।